नमस्कार, मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए, और बात करेंगे पुलवामा हमले को लेकर के भारत की तैयारी और पूरी दुनिया में जिस तरह से वो पाकिस्तान को काटने के लिए कूटनीतिक कवायद कर रहा है, इसके बीच में किस तरह से जैश-ए-मोहम्मद ने दूसरी साजिश रच डाली है। जी हाँ, जो खबरें आ रही है और खुफिया एजेंसियों ने जो कॉल इंटरसेप्ट किए हैं उसके मुताबिक जैश-ए-मोहम्मद फिर से एक वैसा ही पुलवामा से भी बड़ा हमला करने की तैयारी कर ली है और इस हमले में जो है 500 किलो आरडीएक्स इस्तेमाल करने की बात हो रही है। अब बताया ये जा रहा है कि जो गुरेज सेक्टर है वहाँ पे जो है आतंकवादी काफ़ी संख्या में हैं और वो अपने आका से भारत में एंट्री लेने के आदेश का इंतज़ार कर रहे हैं। ये जो आत्मघाती इस तरह का अब की बार जो हमला किया जाना है वो पुलवामा से बड़ा होना है और इनपुट में ये भी पता चला है कि कुछ लोकल कश्मीरियों को आतंकी बनने के लिए तैयार किया जा रहा है। और एक बात ये भी पता चली है कि ये जो हमला होगा वो दो से तीन दिनों के अंदर हो सकता है, जो जानकारी मिली है। उसके बाद तो स्वाभाविक खुफिया जानकारी मिलने के बाद सुरक्षा एजेंसियां अलर्ट हो जाती है और उसके लिए गाड़ी भी तैयार कर ली गई है। जैश उत्तरी कश्मीर में चौकी बल और तंगधार में आईडी ब्लास्ट के जरिए हमला करने की साजिश रच रहा है। तो इस तरह की ये खुफिया जानकारी आ रही है और ये जो जानकारी पकड़ी गई है वो पकड़ी गई है सोलह सत्रह फरवरी के बीच में ये जो बात हो रही है आपस में इनकी इनकी और अपने पाकिस्तानी आकाओं से और आतंकवादियों के आपस में, उससे ये बात पता चली है। और ये सिर्फ चार पाँच नहीं बल्कि इक्कीस आतंकी जो है भारत के अंदर घुसने का इंतज़ार कर रहे हैं। आ, खास बात यह है कि पुलवामा हमले के से पहले भी इस तरह के खुफिया इनपुट्स मिले थे और उसके बाद अलर्ट भी जारी किया गया था। इसके बावजूद सीआरपीएफ के काफिले पे हमला हो गया था और 40 से अधिक जवान मारे गए थे। इ, इ, म, इ, एक तरफ पाकिस्तान कह रहा है कि आप हमें प्रूफ दीजिए और हम एक्शन लेंगे, या भारत यदि कोई कार्रवाई करता है तो हम रिटेलिएट करेंगे। दूसरी तरफ भारत लगा हुआ है पूरी दुनिया में ये संदेश देने में और इसके लिए लगातार वो राजनयिकों की मीटिंग कर रहा है कि किस तरह से पाकिस्तान को अलग थलग किया जाए और उसे आतंकवादी देश साबित किया जाए, क्योंकि पाकिस्तान में रह करके आतंकवादी जो है संरक्षण पा रहे हैं और वहीं से रह करके वो अपनी गतिविधियों को अंजाम दे रहे हैं। जैश-ए-मोहम्मद का जो मुखिया है मसूद अजहर, वो आईएसआई के संरक्षण में ही पाकिस्तान में पल रहा है। तो ये ये वहाँ उसके जैश-ए-मोहम्मद और आतंकवादियों का मंसूबा और इनकी हिम्मत दुस्साहस है कि जब पूरी दुनिया में अभियान चल रहा है और एक एक करके सारे देश आ रहे हैं आतंकवाद के खिलाफ, इसके बावजूद वो जो है इस तरह की तैयारियों और साजिश रचने से बाज नहीं आ रहे हैं। तो ये बात किसी से छुपी नहीं है कि जो जैश-ए-मोहम्मद का मुख्यालय है और जो ये पूरा ऑर्गेनाइजेशन है वो पाकिस्तान के से ही चलता है और वो मसूद अजहर जो है वहाँ के आर्मी हॉस्पिटल में है फ़िलहाल। तो ये बात सबको पता है, दुनिया को भी पता है और भारत जितने भी एविडेंस है, जितने भी प्रूफ है इकट्ठा करके दुनिया के सामने अपने तरीके से रखने जा रहा है और उसकी पूरी तैयारी पाकिस्तान को अलग थलग करने के। लेकिन आतंकवादियों का दुस्साहस देखिए, बेशक वो कितना अपने मकसद में कामयाब होते हैं नहीं हो पाते हैं वो अलग की बात है, लेकिन इस तरह से जो कॉल जो है इंटरसेप्ट की गई है कि वो एक और हमला करना चाहते हैं और उससे बड़ा हमला करना चाहते हैं पुलवामा से जो बड़ा हो। तो जो भी इसमें अपडेट होगा हम आपको बताते रहेंगे। आप देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर, उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जा कर के कमेंट जरूर दें। Thank you.